चलूंगी। गोस्वामी जी कहते हैं, पंथ जात सो हत मत धीरा, पंथ जात सो
पंथ जात सो हत मत धीरा,
पंथ जात सो हत मत धीरा, पंथ जात सो
पंथ जात सो हत मत धीरा।
ज्ञान भगति जनु धरे शरीरा, ज्ञान भगति जन
ज्ञान भगत जनु धरे शरीरा,
ज्ञान भगति जनु धरे शरीरा, ज्ञान
ज्ञान भगत जन धरे शरीरा।
पंथ जात सोहत मत धीरा, पंथ जात सोहत मत धीरा, ज्ञान भगति जन धरे शरीरा। आज ज्ञान और भक्ति, यहां भी एक विशेषता है। जीवन में जिसके ज्ञान आ जाता है वो व्यक्ति अभिमान को स्वीकार कर लेता है, क्योंकि ज्ञान का अभिमान आ जाता है। लेकिन सावधान, यदि ज्ञानी भक्ति को स्वीकार कर ले, अगर ज्ञानी भक्ति को स्वीकार कर ले, भक्ति का साथ ना छोड़े ज्ञानी, तो याद रखना उस ज्ञानी के जीवन में अभिमान नहीं आता है, उसके जीवन में तो भगवान ही आता है। इसलिए भक्ति साथ में जा रही है। तो जीवन में ज्ञानी बहुत बड़े बन जाना, लेकिन भक्ति मत छोड़ना। अगर भक्ति करना तुमने बंद कर दी तो याद रखना वो अभिमान ऐसा होगा जैसे रावण के जीवन में अभिमान आ गया था। क्यों? रावण भी तो ज्ञानी था, लेकिन ज्ञानी था तो अभिमानी भी था, क्योंकि उसने भक्ति को स्वीकार नहीं किया। और भक्ति कौन है? साक्षात सीता जी। तो स्वीकार भी करना चाहता है तो याद रखना श्री जानकी जी माँ हैं, लेकिन माँ को किस रूप में स्वीकार करना चाहता है बोलो? है पत्नी के रूप में। धिक्कार है, लानत है ऐसी जिंदगी को। बोलो सीता जी को क्या बनाना चाहता? तव अनुचरी करो पन मोरा, एक बार बिलोक मम ओरा। तव अनुचरी करो पन मोरा, एक बार बिलोक मम ओरा। मेरी ओर देखो, मुझे स्वीकार करो तो मैं लंका की महारानी बना दूंगा तुम्हें, और लंका की नौकरानी मंदोदरी को बना दूंगा। अभी तक ये महारानी है मंदोदरी, लेकिन इसको नौकरानी बनाऊंगा और सीता तुम्हें लंका की महारानी बनाऊंगा।
ईमानदारी के साथ बताना, बोलो ये ज्ञान का अभिमान है कि नहीं? आज भक्ति को क्या मान रहा है? भक्ति को वासना से जोड़ रहा है। भक्ति एक उपासना है। भक्ति क्या है? उपासना है, वासना नहीं है। ईमानदारी से बताओ, माँ का दर्शन जब होता है उपासना का जन्म अपने आप हो जाता है। माँ का दर्शन करते ही, माँ को देखते ही किसका जन्म हो जाता है? उपासना का जन्म हो जाता है। हो जाता है कि नहीं हो जाता है? ये क्या है? भक्ति का प्रभाव है। ये किसका प्रभाव है? भक्ति का प्रभाव है। जब हृदय में भक्ति होगी तो याद रखना अपने से बड़े का आप सम्मान करोगे, आदर करोगे। और यदि भक्ति नहीं होगी, अभिमान होगा, तो अपने से बड़े का आदर नहीं करोगे, अनादर करोगे। आप चाहे जितने पढ़े लिखे क्यों ना हो जाओ, अनादर करोगे। इसलिए भक्ति की बड़ी महिमा है। तो आज महाराज मनु अकेले नहीं जा रहे हैं। महाराज मनु कैसे जा रहे हैं? बोले भक्ति को साथ लेके जा रहे हैं और भक्ति साथ में जा रही है। एक विशेषता और है इस प्रसंग में, क्या? भक्ति पीछे पीछे चल रही है। जो ज्ञान भगवान को पाने का संकल्प ले लेता है, भक्ति उसके पीछे पीछे चलने लगती है। इसलिए भक्ति करने की जरूरत नहीं पड़ती है। यदि भगवान को पाने का लक्ष्य तुमने बना लिया तो भक्ति तुम्हारे पीछे पीछे चलेगी। और भगवान को पाने का लक्ष्य तुम कब बनाओगे? जब सत्संग की भूमि पर जाओगे तब। बिना सत्संग के भगवान को प्राप्त नहीं कर पाओगे। और जब भगवान को पाने के लिए आप सत्संग की भूमि पर जाओगे तो निश्चित रूप से भक्ति आपके जीवन में सहज में ही आ जाएगी, प्रयास नहीं करना पड़ेगा। आज पंथ जात सोहत मत धीरा, ज्ञान भगत जन धरे शरीरा। अच्छा, पहुंचे कहां? पवित्र नदी के तट पर। नदी कौन सी है? पहुंचे जाए, पहुंचे जाए, अरे धैनु मति तीरा, ओ हरस नहाने निर्मल नीरा। गोमती जी में स्नान किया, गोमती के तट पर पहुंचे। नैमिषारण्य में गोमती नदी है। अयोध्या सरजू नदी के तट पर बसी है। आपके पास में भी तो सरजू जी हैं, यहां से बीस किलोमीटर पंद्रह किलोमीटर दूर, बीस किलोमीटर दूर सरजू जी हैं, है ना। अभी कलश यात्रा, श्री हरिशरण दास जी ने बताया कि कलश यात्रा वहीं से हुई थी। क्यों हुई थी ना? बहुत उत्तम जल है, क्या कहना, भले ही हम लोग प्रदूषित कर दें, इधर उधर कूड़ा कचरा डाल करके हमारी बुद्धि की अल्पज्ञता होगी, लेकिन सरजू जी का निर्मल जल है, बोलो है कि नहीं? सरजू भगवान के नेत्रों से निकली हैं। जब भगवान के नेत्रों से सरजू का प्रादुर्भाव हुआ है तो बोलो सरजू में निर्मलता है कि नहीं है? लेकिन हम लोगों ने अपनी बुद्धि की अल्पज्ञता के कारण ये न जाने क्या क्या डाल दिया है सरजू नदी में, गंगा नदी में, सरजू नदी में। पवित्र नदियां आज प्रदूषित हो रही हैं। एक बात का ध्यान रखना, क्योंकि प्रसंग आ गया है तो इस बात को कहना बहुत आवश्यक है। आप तीर्थ क्यों जाते हैं? पापों से मुक्ति पाने के लिए, इसलिए जाते हो ना, पापों से मुक्ति पाने के लिए तीर्थ जाते हो। लेकिन जब तीर्थ में आप जाते हो तो आप स्नान क्यों करते हो? वहां की नदी हो या सरोवर हो, या तो सरोवर होता है या फिर नदी होती है तीर्थ में। क्यों भाई, जहां नदी नहीं है वहां सरोवर है। स्नान करते हो, स्नान क्यों करते हो? हमारे पाप धुल जाएं। बोलो कर, स्नान करते हो ना, पाप धुल जाएं। फिर आप क्या करते हो स्नान करके? बोले दान करते हो। क्यों? दान करने से प्रायश्चित पूरा हो जाता है। प्रायश्चित जब पूर्ण हो जाता है तो हमें मुक्ति मिल जाती है पापों से। मैं एक बात कहता हूं, चाहे जितने जितने प्रकार के दान हैं, चाहे जितने दान कर लेना, लेकिन तुम्हें वो तीर्थ फल नहीं देगा। आप कहो महाराज कैसी बात कर रहे हो आप, तो हम यज्ञ में दान क्यों दें? जब तीर्थ में दान देने से पुण्य प्राप्त नहीं होता है, फल प्राप्त नहीं होता, तो यज्ञ में दान क्यों दें? अब हरिशरण दास जी सोच रहे होंगे पहले ही दिन महाराज ने माहौल खराब कर दिया है, बिना दान के यज्ञ सफल नहीं हो सकता है, बिना दान के यज्ञ सफल नहीं, और कह रहे हैं कि दान करने से भी फल प्राप्त नहीं होगा। पहले मेरी बात को सुन लो, देखो भ्रमित होने की जरूरत नहीं है, मैं समाधान कर रहा हूं भाई, आपको तो सुनना पड़ेगा, समझना पड़ेगा, मेरे द्वारा समाधान मिलेगा आपको, चिंता मत करना। देखो भाई, आज साढ़े दस बजे तक कथा होगी, कल से तो छह से लेकर के और दस बजे तक का क्रम रहेगा, ठीक है ना। छह बजे हनुमान चालीसा भजन और आरती, इसके बाद फिर मेरा प्रवचन, और दस बजे मंच का विश्राम। आज चूंकि विलंब हुआ है इसलिए साढ़े दस बजे तक का क्रम रखेंगे, और ग्यारह बजे तक तो अतिकाल हो जाएगा, बहुत ज़्यादा समय होगा, है ना। मुझे भी प्रसाद पाना है, आप लोगों को भी घर द्वार जाना है। कल से तो दूर दूर से अन्य ग्रामों से भी लोग आएंगे ना कथा सुनने के लिए, तो भीड़ भाड़ बढ़ेगी, दूर दूर से चल के लोग आएंगे। तो छः बजे सायंकाल छः बजे से लेकर दस बजे तक का समय ये उचित समय है। यदि इसमें कोई परिवर्तन करना हो तो आज हमसे कह सकते हो आप, मैं घोषणा कर दूंगा तो मैं उसी हिसाब से अपना समय निर्धारित कर लूंगा। लेकिन चर्चा यही हुई थी छः बजे से दस बजे तक का समय। अच्छा, पाँच बजे क्या है, धूप ज़्यादा रहती है, समझ गए, वो धूप ज़्यादा रहती है, उसमें तो आपको भी दिक्कत है बैठने में, मुझे भी दिक्कत है। छः बजे तक जो है ठंडा वातावरण हो जाता है, तो छः से दस बजे तक का समय निर्धारित किया गया है। क्यों, यदि इसमें आप सबकी संतुष्टि हो तो ठीक है ना। हाथ उठा करके हम हमारे सामने समर्थन व्यक्त करो सब। हाँ, हाथ जो है उठाया, सभी ने उठाया है, तो चलो छः बजे से लेके दस बजे तक का समय निश्चित रहेगा। छः बजे हनुमान चालीसा प्रारंभ हो जाएगा। हनुमान जी का आवाहन करना पड़ता है, समझ गए हो कि नहीं? हनुमान जी का आवाहन इसलिए करना पड़ता है क्योंकि बाधाएं सब रहती तो आपकी बन जाए जिससे आप हनुमान जी को देख सको। क्यों भाई, अभी तो आप सही माने में अपने से बड़ों को ही नहीं देख पा रहे हो, बड़ों की दृष्टि से। क्यों भाई, कहाँ देख पा रहे हो? यही एक कमी है। लेकिन हनुमान जी ऐसे कैसे दिखाई दे जाएंगे? लेकिन सत्संग सुनते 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 मैं विश्वास दिलाता हूं, जितने लोग बैठे हैं आपको कथा में ही हनुमान जी के दर्शन का अनुभव हो जाएगा, ये मैं विश्वास दिलाता हूं। लेकिन आप श्रद्धा पूर्वक आना, श्रद्धा के साथ आना, कथा सुनना। हनुमान जी यहीं पर बैठते हैं, आपके बीच में बैठते हैं, आपको अनुभव हो जाएगा कि हनुमान जी यहाँ बैठे हुए। कथा में ही श्री राम प्रकट होंगे, हनुमान प्रकट होंगे, कथा में ही सब प्रकट होंगे। आपको अनुभव हो जाएगा कि नहीं, हम अयोध्या की चर्चा आएगी तो ये लगेगा अयोध्या ही में बैठे हैं, मिथिला की चर्चा होगी तो लगेगा मिथिला ही में हम बैठे हुए हैं। समझ रहे हो कि नहीं? अनुभव हो जाएगा आपको, अनुभूति होगी। इसलिए आप विश्वास के साथ आएंगे, पूरे परिवार के साथ आएंगे, अपने इष्ट मित्रों के साथ आएंगे और अधिक से अधिक संख्या में आकर इस यज्ञ को, सत्संग को, ram katha को आप सफल बनाएंगे। मेरे मुझे ये विश्वास है और आप सब निश्चित रूप से मुझे मन ही मन आश्वस्त कर रहे हैं कि नहीं, मैं हम सब आएंगे, परिवार सहित आएंगे, क्षेत्र के लोग सभी आएंगे। हम पूरी तरह से विश्वास में आ चुके हैं। आपके द्वारा मुझे ये मौन स्वीकृति मिल चुकी है, आप मैं अनुभव कर रहा हूं आप सबको देख करके। इसलिए आओ ध्यान से सुनो, एक अंतिम बात सुन लो, अंतिम बात बहुत महत्वपूर्ण है ये। तीर्थ में जाओ आप, और तीर्थ में जाकर के आप दान करें, द्रव्य दान करें, गौ दान करें, अन्न दान करें, स्वर्ण दान करें, जितने प्रकार के दान हैं सारे दान करें, लेकिन एक दान करना न भूलें। कौन सा? श्रम दान।
कौन सा दान? श्रम दान। अच्छा बोलो भाई, आपने यज्ञ में अन्न दान दिया, द्रव्य दान दिया, वस्तु दान दिया, लेकिन अगर आप श्रम दान नहीं करेंगे तो अधूरापन रह जाएगा कि नहीं रह जाएगा? बोलो भाई। इसलिए श्रमदान तो करना पड़ेगा। आज ये कथा हो रही है, अगर श्रमदान न किया होता आपने तो यहां पर यह परिसर व्यवस्थित होता क्या? नहीं होता। सबसे पहले आप आए तो साफ सफाई का ध्यान रखें। आप ये ना सोचें हम कितने बड़े आदमी हैं, हम कितने प्रभावशाली हैं, नहीं। आप तीर्थ क्षेत्र में आए हैं, ये कथा जहां हो रही है तीर्थ बन गया है। जहां पर यज्ञ हो रहा है वो तीर्थ है, माताजी विराजमान है वो तीर्थ है। तो आप तीर्थ में आए हुए हैं। याद रखना, यहाँ तैंतीस कोट देवता स्वर्ग से उतर कर आ गए हैं धरती पर। बोलो आ गए हैं कि नहीं? और मैं कहता हूं रामचरित मानस में ram katha के माध्यम से संपूर्ण तीर्थ अयोध्या के सहित ram katha के माध्यम से यहाँ प्रतिष्ठापित हो चुके हैं। इसलिए आपको यहाँ लाभ मिल रहा है। तो आप सबसे पहले ये भाव लेकर के आए कि हम दान तो देंगे लेकिन श्रम दान भी देंगे। क्यों भाई? श्रम करेंगे। श्रम करना बहुत आवश्यक है। किसी भी नदी में स्नान करो आप, पहले वहां आधा घंटे श्रमदान करो। जो इधर उधर कचरा अचरा पड़ा है साफ करिए आप, समझ रहे हो कि नहीं? ये श्रमदान है, ये जरूर कर, तब आप स्नान करिए। ये नहीं कि आपने स्नान किया और जो साथ में ले गए थे कचरा और डाल के चले आए, नहीं, पहले श्रमदान करिए। महाराज मनु और शतरूपा जी ने गोमती जी में स्नान तो किया, लेकिन याद रखना एक अंतर कथा है कि महाराज मनु और शतरूपा जब दोनों पहुंचे तो उन्होंने साष्टांग प्रणाम किया गोमती जी को। क्या किया? साष्टांग प्रणाम, मतलब शरणागति, सीधी सी बात। जब साष्टांग प्रणाम किया, इसके बाद महाराज मनु और शतरूपा इन दोनों ने जिस घाट पर स्नान कर रहे थे उस घाट में श्रमदान किया। क्या किया? वो करनी होती जहां पूजा पाठ आप करते हो, हो तो पहले क्या करते हो? उस स्थान को साफ करते हो। तो जिस घाट पर महाराज मनु और शतरूपा ने तपस्या की, का स्नान के पहले सबसे पहले तो साष्टांग प्रणाम किया, फिर उस घाट को पवित्र साफ किया। इसको मतलब इसको कहते हैं श्रमदान। क्या कहते हैं? श्रमदान। इसके बाद फिर स्नान किया, श्रमदान के बाद स्नान, और स्नान के बाद अब महाराज मनु और शतरूपा दोनों क्या कह रहे हैं, क्या सोच रहे हैं? महाराज मनु ने शतरूपा से कहा कि हे शतरूपा, किसको प्राप्त करने का लक्ष्य है? का ब्रह्म को प्राप्त करने का लक्ष्य है। ब्रह्म को किस रूप में प्राप्त करने का लक्ष्य है? एक तो ब्रह्म की अनुभूति होती है, का अनुभूति नहीं। महाराज मनु ने कहा प्रत्यक्ष ब्रह्म को प्राप्त करना है, दर्शन होना चाहिए। क्या होना?